हेलो फ्रेंड्स, मेरी channel Seema kitchen and vlogging में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ curd rice. यह साउथ इंडिया में बहुत फेमस है। साउथ में यह बहुत खाया जाता है और मेरे घर में भी यह सभी को बहुत पसंद है। साउथ में मंदिर में प्रसाद में भी यह मिलता है और मेरे यहाँ सभी लोग बहुत अच्छे से इसको खाते हैं। तो यह बनाना था तो मैंने चावल थोड़ा ज़्यादा बनाए थे और दोपहर के चावल हैं, शाम को हम यह बना रहे हैं। चावल को अच्छे से मैश कर लेना है हाथ से, हाथ अच्छे से धुल के मैश कर लिए हैं अच्छे से चावल को। और इसमें अब हमने पाँच छः चम्मच दही डाल दिया है और थोड़ा सा आधे कप के करीब दूध डाल देंगे और अच्छे से इसको मिला देंगे। और इसमें गाजर डाल दी है एक छोटी सी कद्दूकस करके और अदरक डाल देंगे ग्रेट करके, हरी मिर्च डाल देंगे छोटी छोटी काट के और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और यह सब डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। और दही ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है, नॉर्मल दही ही लेना है। और देखिए अब सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। यह मिक्स हो गया है, थोड़ा सूखा सा दिख रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा दही और डाल देंगे। एक हिस्सा दही डालना है तो आधे हिस्सा इसमें दूध डालना है। देखिए तीन चार चम्मच दही हमने और डाल दिया है। दही ये खट्टा नहीं है, खट्टा दही नहीं लेना है, नहीं तो यह रखने पर खट्टा ज़्यादा हो जाएगा। और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ अपने फ्रेंड और रिलेटिव्स में भी शेयर करिए और आप भी ज़रूर एक बार बनाइए। और देखिए यह राइस और कर्ड सभी मिक्स हो गया है अच्छे से। तो अब एक फ्राई पैन ले लिया है। फ्राई पैन में हमने मूंगफली का तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो गया तो इसमें राई डाल देंगे। राई अच्छे से चटक जाएगी तो इसमें हम करी पत्ता डाल देंगे दस बारह और करी पत्ता भी अच्छे से सेक देंगे और यह तड़का उठा के अब हम ये चावल में डाल देंगे और चावल में डाल के फिर इसको अच्छे से मिला देंगे। इस तरह से curd rice बनाए जाते हैं। यह टेस्टी बहुत लगते हैं और आप एक बार बनाइए तो आप बार बार कहेंगे कि यह बहुत अच्छे हैं, ज़रूर बनाएंगे, बार बार बनाएंगे, एक बार खाएंगे तो। देखिए यह मेरे curd rice बन गए हैं। तड़का डाल के भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें हरी धनिया डाल देंगे और धनिया डाल के भी अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। और देखिए यह मिक्स कर दिया है। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, जिन्होंने मेरी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और देखिए यह curd rice मेरे रेडी हो गए हैं। यह खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। साउथ में मंदिरों में भी यह प्रसाद में मिलते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.